दोस्तों क्या आप जानते हैं Stand Up India योजना की अवधी बढ़ गई है? नहीं? तो आईए हम आपको बताते हैं इसके बारे में और भी बहुत कुज्र 5 अप्रेल 2016 को Stand Up India योजना की शुरुआत की गई थी, 2023 में इसकी योजना की अवधी बढ़ा कर 2025 तक के लिए कर दी गई है Stand Up India योजना आखर है क्या? तो हम आपको बता दें कि यी योजना SCST वर्ग और महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए 2016 में Stand Up India के नाम से शुरू करी गई थी, इस योजना के अंतरगत किसी भी बैंक में कम से कम किसी एक SCST वर्ग के उधार करता या महिला उधार करता को 10 लाग से एक करोड तक का रिण प्रदान करना होता है इस योजना का लक्षिय सभी बैंक शाखाओं को रिण प्रदान करने हेतु प्रोथ साहित करना है अगर आप SCST वर्ग से या महिला हैं तो आप किसी भी बैंक शाखा में जाके या सीधे Stand Up India के पोर्टल पे जाकर रिण के लिए अप्लाई कर सकते हैं या इस योजना का लाब उठा सकते हैं अब आई आपको बताते हैं योजना का लाब उठाने के नियम क्या-क्या है परियोजनाओं के लिए उपलब्ध है व्यापार क्रिशी या निर्मान के शेत्र से संबंधित गतिविधियों का उपक्रम है गएर व्यक्तिकत उध्यमों के मामले में इंक्यावन प्रतिशत की शेर होल्डिंग और नियंदरन हिस्सेदारी या तो SCST वर्ग या महिला उध्यमी के पास होनी चाहिए रण करता का नाम किसी भी बैंक शाखाओं के डिफाल्टर लिस्ट में दर्ज नहीं होना चाहिए किसी भी स्थिती में रण करता को पर्योजना लागत का कम से कम 10 प्रतिशत अपने योगदान के रूप में भुक्तान करना होगा इस योजना के अंतरगत पिछले साथ सालों में 1,80,634 खातों में 4,710 करोड रुपे तक की राशी स्विक्रित की गई है 80 प्रतिशत से अधिक महिलाओं ने इस योजना का लाब उठा लिया है